हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का Narang Chulha Chauka में स्वागत है। आज मैं आपके साथ एक ऐसी ट्रिक शेयर करने जा रही हूँ जिससे हम टमाटरों को 45 डेज के लिए स्टोर कर सकते हैं और काम होगा चुटकियों में और खाना बनेगा झटपट। तो आइए चलते हैं Narang Chulha Chauka की ओर।
टमाटर के क्यूब्स बनाने के लिए सबसे पहले हम टमाटर लेंगे। ये मैंने एक किलो टमाटर लिए हैं और इन्हें अच्छे से धोकर सुखा लिया है। हमें इन्हें सब टमाटरों को कट करना है। हमें किस तरह से टमाटर काटने हैं मैं आपको बताती हूँ। जैसे ये टमाटर का डंडी वाला जो पार्ट है, हम इसे बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि इसे यूज़ करने से टमाटर की क्यूब्स ख़राब होने का डर रहता है और वो जल्दी ख़राब हो जाती हैं। तो हम इस पार्ट को हटा देंगे। इस पार्ट को हटाने के बाद हम टमाटर के चार हिस्से करेंगे। हमारे टमाटर का साइज़ थोड़ा सा बड़ा है, इसीलिए इसके मैं चार टुकड़े कर रही हूँ। यदि टमाटर का साइज़ छोटा हो, जैसे ये देखिए, ये जो टमाटर है इसका साइज़ थोड़ा छोटा है, तो इसके हम दो ही टुकड़े करेंगे। तो इसका भी ये डंडी वाला पार्ट हटा देंगे और ये देखिए, बस इतना ही। हमें इन्हें टमाटरों को बिल्कुल भी बारीक चॉप नहीं करना है, क्योंकि हमें इन्हें मिक्सी जार में ग्राइंड करना है। हमने सभी टमाटरों को अच्छे से चॉप कर लिया है। अब हम इन्हें मिक्सी जार में ग्राइंड करेंगे। तो उसके लिए हम एक जार लेंगे और अब हमें इन टमाटरों का एक अच्छा सा फाइन पेस्ट तैयार करना है। तो हम टमाटरों को इस जार में डालेंगे और इन्हें पीसेंगे। ये देखिए, हमने सारे टमाटरों को मिक्सी जार में शिफ्ट कर दिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाएंगे और सारे टमाटरों को मिक्सी जार में ग्राइंड करेंगे। तो चलिए ग्राइंड करते हैं। टमाटर हमारे ग्राइंड हो रहे हैं। हमें इन्हें पीसकर इनकी एक अच्छी सी फाइन पेस्ट तैयार करनी है। टमाटर हमारे ग्राइंड हो चुके हैं। तो चलिए देखते हैं कि टमाटर हमारे पिसकर कैसे तैयार हुए हैं। ये देखिए, टमाटर बहुत अच्छे से पिस गए हैं और एक फ़ाइन पेस्ट तैयार हो गई है। अगर हम चाहें तो टू डेज़ के लिए इन्हें फ्रिज में रखकर ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हमें इन्हें 45 डेज़ के लिए यूज़ करना है। तो अब हम इन्हें कैसे सेव करेंगे, आइए देखते हैं। पिसे हुए टमाटरों को मैंने बाउल में शिफ्ट कर लिया है। अब हम एक ट्रे लेंगे। मेरे पास कैप वाली ट्रे है तो मैं वही ले रही हूँ, आपके पास जैसी हो आप वैसी ले लीजिएगा। और फिर हम इस ट्रे को इस Tomato Puree के साथ फिल करेंगे।
ये हमने ट्रे को फिल कर लिया है। अब हम इसे फ्रीज़र में रखेंगे। हम चाहें तो इसे ऐसे भी फ्रीज़र में रख सकते हैं। मेरे पास कैप है, इसीलिए मैं इसे ढक कर अच्छे से फ्रीज़र में रख रही हूँ। हमें इसे सात से आठ घंटे के लिए रखना है या ओवरनाइट रखना है। तो चलिए देखते हैं सात से आठ घंटे बाद इसका रिज़ल्ट। सात से आठ घंटे हो गए हैं, मैंने आइस ट्रे फ्रीज़र से बाहर निकाल ली है। तो अब हम देखेंगे हमारी Tomato Cubes बनकर रेडी हुई हैं या नहीं। तो उसके लिए हम सबसे पहले ट्विस्ट करेंगे ट्रे को। ट्रे को ट्विस्ट करने से ये Tomato Cubes इजीली बाहर निकल आती हैं। ये देखिए, बहुत ही शानदार हमारी Tomato Cubes बनकर रेडी हुई हैं। मैं अक्सर सब्जी में इन्हीं का इस्तेमाल करती हूँ। एक तो समय की बचत होती है और हमारा मसाला बहुत इजीली फटाफट से भुन जाता है। Tomato Cubes को हमने बाउल में शिफ्ट कर लिया है। इनको स्टोर करने के लिए हमें जिप बैग की ज़रूरत होती है। मार्केट में ट्रांसपेरेंट जिप बैग भी मिलते हैं, लेकिन मेरे पास ये टॉफ़ी, चाय, नमकीन इनके जिप बैग भी हैं। अक्सर घर में ये आते हैं सभी के और हम इन जिप बैग को फेंक देते हैं, लेकिन मैं इन्हें अक्सर वॉश करके रख लेती हूँ। तो जैसे ये टॉफ़ी का जिप बैग है, आज हम इसी में Tomato Cubes को स्टोर करेंगे। Tomato Cubes को हमने जिप बैग में शिफ्ट कर दिया है। अब हम जिप बैग को अच्छे से बंद करेंगे। जिप बैग को बंद करते वक्त हमें ध्यान रखना है कि इसके अंदर एयर बिल्कुल भी ना हो। वर्किंग वीमेंस के लिए यह ट्रिक बहुत ही काम आने वाली है। हमारे टमाटर स्टोर हो गए हैं 45 डेज़ के लिए।
आशा करती हूँ आपको मेरी ये ट्रिक अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी। यदि आपको मेरी ये ट्रिक अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। और आपसे मिलने का फिर मिलेगा एक मौका। देखते रहिए NARANG CHULHA CHAUKA। Thank you for watching. Bye.